દિવસે છે અગિયારસ ક્યારે છે ये प्रश्न बहुत अपने आप में खराब है, क्योंकि तुम मतलब ना तो सेवा से ही जुड़े हुए हो, ना तुम पंचांग से ही जुड़े हुए हो, ना तुम टिप्पणी से ही जुड़े हुए हो, ना तुम धर्म से ही जुड़े हुए हो। अब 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 लोग जबरदस्ती हमको ऐसा मैसेजेस में लिख के भी बोलते हैं कि नहीं हम तो थर्टी फ़र्स्ट को विश करेंगे ही। अरे तो मैं तो मानता ही हूँ ना कि हाँ आप अगर थर्टी फ़र्स्ट को किसी को नया वर्ष की बधाई दे रहे हो तो आप उसको विश ही कर रहे हो, विश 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 ऐसा। तो मुझे तो बहुत दुख होता है कि ये क्या है ऐसा। हम तो अमृत देते हैं भाई, जब संवत्सर आता है तो हम तो भले लीमड़ा मुँह में डालते हैं, पर लीमड़ा और मिश्री खिला के सबको अमृत देते हैं कि भाई तुम्हारा साल ये कड़वा और मीठा दोनों ढंग से ही जाने वाला है, तो इसको पचाना सीखो, जीवन में कड़वास को भी पचाना सीखो और मिठास को लोगों के साथ बांटना सीखो। ये विश करना लोगों को बंद करो, ये नागवृत्ति, ये, ये सर्प योनि में नहीं हो, मनुष्य योनि में हो। तो ये सब विशेष क्यों आ रही है सबकी बाहर? क्योंकि लोगों को केवल इंग्लिश कैलेंडर से ही अपना जीवन देखना याद रह गया है। तो एक बार पुनश्च धर्म और संस्कृति की जागृति के लिए और एक थोड़ा आत्म जागृति के लिए भी आज का मेरा एक ये छोटा सा उपदेश है कि जितना हो सके हिंदू कैलेंडर से आपस में संबोधन करो कि आज पंचमी है, कि आज छठ है, कि आने वाली ग्यारस है, फिर बाद में अमावस्या कब है, प्रतिपदा कब है। मतलब लोगों को जल्दी से ये भी नहीं पता होता है कि एकम को प्रतिपदा कहते हैं। तो अब ऐसी सब छोटी छोटी चीजें ये ये क्यों नहीं पता है? क्योंकि हमारा टिप्पणी जी के साथ, हमारा पंचांग के साथ, हमारा हिंदू कैलेंडर जिसको हम कहते हैं उसके साथ थोड़ा संबंध छूट सा गया है। तो मेरी बात निकली थी विक्रमाब्द, शकाब्द इनसे, तो अपने यहाँ ये वल्लभाब्द भी जो बदलता है इससे पता चलता है संप्रदाय को कितने वर्ष हुए, श्री महाप्रभु जी इस वर्ष कितने वर्ष के आप हुए भूतल पे जब आपने अवतार ग्रहण किया। तो यहाँ तक कि मुझे तो जहाँ तक याद है कि महाराष्ट्र में तो छत्रपति शिवाजी महाराज का एक शिवाब्द भी चलता है। महाराष्ट्रियन लोगों से आप यदि पूछोगे तो उनको शिवाब्द भी याद होता है कि शिवाजी को आज कितने वर्ष हुए, और उसमें दो मत होते हैं, कितने लोग शिवाजी के कोरोनेशन छत्रपति होने के समय से कैलेंडर का प्रारंभ मानते हैं और कुछ लोग उनके जन्म के समय से वो शिवाब्द को गिनते हैं। ऐसा हर जगह पे होता ही है। जैसे अपने यहाँ भी संप्रदाय में 1478 और 1479 को लेके काफी समय तक हिस्टोरियंस में विवाद रहा कि महाप्रभु जी का जो जन्म है, आपशी का जो प्रागट्य, आपशी का जो अवतार है, वो 1479 एडी का है कि 1478 एडी का है। अब हमको तो इतना मालूम है विक्रम संवत 1535, विक्रम संवत 1535 में श्री महाप्रभु जी का प्रादुर्भाव हुआ है। तो जब हम अपने कीर्तनों को देखेंगे, इतिहास को देखेंगे, और क्योंकि यहाँ इतिहास की बात निकली और हम सीधे अब वार्ता जी में प्रवेश करने जा रहे हैं। हमारा फेसबुक ऑन हो चुका है, फेसबुक के मित्र भी हमारी जूम सभा को जुड़ चुके हैं, तो मैं चाहूँगा कि अब मैं सीधा वार्ता जी में आऊँ, लेकिन क्योंकि यहाँ इतिहास की बात निकली है तो इसलिए मैं एक बार पुनश्च स्मरण करूँगा कि अपने संप्रदाय में चौरासी वैष्णव वार्ता, दो सौ बावन वैष्णव वार्ता, निज वार्ता, घरू वार्ता, वो अपने आप में एक ही सेट है इसलिए मैं उसको एक ही गिन रहा हूँ। निज वार्ता, घरू वार्ता, बैठक चरित्र, मूल पुरुष, वल्लभाख्यान, संप्रदाय कल्पद्रुम, संप्रदाय विजय, संप्रदाय प्रदीप और छेल्ला वल्लभ दिग्विजय, कम से कम नौ हमारे पास इतिहास ग्रंथ हैं। और इनमें दसवें सेट में काफी महानुभाव आचार्यों के वचनामृत, गिरधर लाल जी महाराज के 120 वचनामृत, गोवर्धन लाल जी महाराज के 41 वचनामृत, काका वल्लभ जी के बावन वचनामृत, श्री गोकुलनाथ जी के 24 वचनामृत, श्री हरिराय महाप्रभु की शिक्षाएँ, तो वचनामृत करता आचार्यों का भी हमारे पास बहुत साहित्य उपलब्ध है। तो ये सब जो हैं हमारे दशविध हमारे इतिहास को देखने के हमारे पास ग्रंथ विद्यमान हैं। हम इनसे अपने संप्रदाय के गत ये साढ़े पांच सौ साल के इतिहास में क्या कुछ नहीं हुआ उन सब का हम यो देखो तो एक प्रकार का एक, एक प्रकार की सर्वे, एक प्रकार की रिसर्च, एक प्रकार का हम एनालिसिस, हमारा हिस्टोरिकल एनालिसिस हम तैयार कर सकते हैं। क्योंकि जिस संप्रदाय के पास दस दस इतिहास ग्रंथ हों वो संप्रदाय में कोई भी बात छुपी हुई नहीं है। दूसरा, इससे इतर ये तो मैं उनकी बात कर रहा हूं कि जहां केवल महाप्रभु जी, श्री गोपीनाथ जी, श्री गुसाई जी, सातों बालक और हरिराय जी, पुरुषोत्तम जी पर्यंत का इतिहास जहां हमको मिलता है। लेकिन जब हम एक एक महाप्रभु जी गुसाई जी के एक एक घर में यदि हम झांकें, अर्थात ऐतिहासिक दृष्टि से यदि हम झांकें, तो उनकी अगर चौदह पीढ़ी या सोलह पीढ़ी इस प्रकार से भी चल रही है हर घरों में, तो उनके पास पूरी पूरी चौदह पीढ़ी सोलह पीढ़ी का भी वल्लभ संप्रदाय के आचार्य द्वारा किए गए सुकृत का इतिहास मिलता है। तो ऐसा है, इतिहास रूपी ये थाथी, ये धरोहर अपने पास बड़ी दिव्यता के साथ संग्रहित, संरक्षित और सुरक्षित विराज रही है, तो इसका लाभ लेना चाहिए। और मुझे जहां तक स्मरण है, हम जिस पब्लिकेशन, जिस हम प्रकाशन विभाग के आधार पे ये सत्संगों को करते हैं, वैष्णव मित्र मंडल, इन्होंने तो मूल पुरुष भी छापा है, वल्लभाख्यान भी छापा है। इन्होंने वल्लभाख्यान तो हमारे नित्य लीलास्त गोस्वामी एक हजार आठ श्री जीवनलाल जी महाराज की ब्रजभाषा टीका के साथ पूरा वल्लभाख्यान छापा है। और वल्लभाख्यान में, नवाख्यान में तो नए नए गुजराती बच्चों को भी रस होना चाहिए, क्योंकि गुजराती की दृष्टि से भी वो एक बड़ा अनुपम ग्रंथ है वल्लभाख्यान, जिसको नवाख्यान भी कहते हैं।
और संप्रदाय का बहुत ज़बरदस्त इतिहास हमको उस ग्रंथ से भी जानने को मिलता है सिद्धांत संगति के साथ। तो सुबोधनी जी के आधार पे, भाष्य के आधार पे, पत्रावलंबनम के आधार पे, षोडश ग्रंथ के आधार पे जो सिद्धांत हम पढ़ना या जानना चाहते हैं निबंधों के आधार पे, वो सहज ही में श्री गोपाल दास जी के मुख से श्री गोसाई जी ने आपने सब सिद्धांत वहाँ प्रकट किए हैं। श्री द्वारकेश जी नाम के आचार्य द्वारा मूल पुरुष प्रकट हुआ है, तो मूल पुरुष भी छापा गया है, वल्लभाख्यान भी छापा गया है, संप्रदाय प्रदीप भी छापा गया है। लास्ट वर्ष की, गत वर्ष की जो भेंट पुस्तक है वो खुद वल्लभ दिग्विजय ही है, तो श्री वल्लभ दिग्विजय भी छापा है। तो मैं तो कहता हूँ अपने पास, और ये खुद अपने आप में दो सौ बावन चौरासी वैष्णव कितना बड़ा एक इतिहास का और कितना जबरदस्त इतिहास कि एक एक वैष्णव के केवल जीवन चरित्र ही नहीं अपितु तीन जन्म की भाव भावना सहित उनका पूरा इतिवृत्त अपने को प्राप्त होता है। मतलब इतनी डिटेल्स तो हमको कभी किसी ने आ, मतलब श्रीमद् भागवत और रामायण में से निकाल के रामकृष्ण की भी नहीं दी जितनी डिटेल्स हमको यहाँ चौरासी और दो सौ बावन वैष्णवों की देखने को मिलती है। तो बड़ी धन्यता का अनुभव करते हुए कि हम वल्लभ संप्रदाय के अनुयायी हैं, हम पुष्टिमार्ग के अनुयायी हैं, हम कृष्ण भक्त हैं, हमारे जीवन में कृष्ण भक्ति का आविर्भाव ये महानुभावों की कृपा से हो सकता है या बना रह सकता है अगर है तो। तो मैं तो वापस कहूंगा जन्मांतर सहस्त्रेषु तपोज्ञान समाधिना नराणाम क्षीण पापानाम कृष्ण भक्ति प्रजायते। कृष्ण भक्ति बहुत बहुत परिश्रम से आती है मनुष्य के जीवन में, और अगर कृष्ण भक्ति आ गई है, मतलब आप विचार करो कि जब Shri Mahaprbhu ji भी हमको कहते हैं कि भाई सर्व सामर्थ्य सहित सर्वत्र अखिलार्थ शरणस्थ समुद्धारम कृष्णम विज्ञापयाम्यहम कृष्णाश्रयमिदं स्तोत्रम या पठेत कृष्ण सन्निधौ तस्याश्रयो भवेत कृष्ण इति श्री वल्लभो ब्रवीत। तुम इसका पाठ यदि कृष्ण के सन्निधान में बैठ के करोगे तो मैं तुम्हारा कृष्ण में आश्रय अवश्य दृढ़ करूंगा ही। तो इस प्रकार का जहां वचन मिल रहा है कि हमारा कृष्णाश्रय, कृष्ण के आश्रय का दृढ़ीकरण करने के लिए, मतलब हमारे बीज भाव को और सुदृढ़ करने के लिए जहां आचार्य विद्यमान है, जहां पे सारे दुरित क्षय के साथ तमाष्टकम इदम मुदा पठति सूर सूते सदा समस्त दुरित क्षयो, सारे दुरित का क्षय करने के लिए जहां पे श्री यमुना जी विद्यमान है और भवती वही मुकुंदे रति, खाली पापनाश नहीं करेंगे अभी तो अपने पापनाश करके अपनी भगवान के चरणारविंद में रति भी स्थापित करेंगे। उससे इतर तदुक्तमपि दुर्बोधम सुबोधम स्यात् तथा तथा तन्नामाष्टोत्तरशतम प्रवक्ष्यामि अखिल अघृत, ऐसे हमारे Shri Mahaprbhu ji विद्यमान हैं जो समस्त अपने अघों को, अपने दोषों को, अपने पापों को जलाकर और अपने को पुण्य संपादन करके भगवत चरणारविंद में रति ही नहीं अपितु कृष्णाधरामृत स्वाद सिद्धि भी आप देने को तत्पर विराजमान हैं। अपने माथे पे श्री गुसाई जी विराजमान है। यन्ना मार्को दयात पापध्वांत राशि प्रशाम्यति विकसंती हृदब्जानी तन्नामानी सदाश्रये, कि जिनके नामों का आश्रय लेने से हमारे भक्ति रूपी कमल का विकास होगा और पापध्वांत हमारा जो है अंधकार वो दूर होगा और यन्नाम अर्क अर्क मतलब सूर्य, ऐसे सूर्य के उदय होने से, इन नाम रूपी सूर्यों के उदय होने से हमारा पाप ध्वांत चला जाएगा। तो जिस मार्ग में वैश्वानर रूप साक्षात Shri Mahaprbhu ji विराजते हो, जहाँ श्री यमुना जी आप स्वयं सूर्य तनया विराज रही हूँ, ये, ये, ये मतलब तमेव भाति अनुभाति सर्वम यस्मिन इदम सर्वम इदम विभाति, ऐसे स्वयं प्रकाशमान, मतलब कैसे स्वयं प्रकाशमान कि जो खुद गीता जी में अपने को बताते हैं कि भाई वो न शशांको न पावकः, मतलब मेरे धाम को तो जो है, मेरा धाम स्वयं प्रकाश है, न तद्भासयते सूर्यो न शशांको न पावकः, मेरे धाम को प्रकाशित होने के लिए न सूर्य की आवश्यकता है, न चंद्र की आवश्यकता है, न अग्नि की आवश्यकता है, मेरा धाम अपने आप में स्वयं प्रकाश है। तो स्वयं प्रकाश धाम, स्वयं प्रकाश गुरु, स्वयं प्रकाश स्वामिनी, स्वयं प्रकाशिका, मतलब उनका साहित्य, उनका सृजित पूरा ग्रंथ रत्न, उनके ये सब चीजों के साथ हमको इतना दिव्य और चिदानंदमयी हमको जो ये वैष्णव जीवन मिला है, इसका क्यों ना लाभ लिया जाए, सारस्व लिया जाए, इसको भोगा जाए तरीके से। उसके भोग की एक ही विधा है, पहले अपने मार्ग को इतिहास दृष्टि से समझा जाए कि कितना हमारा गौरवशाली इतिहास रहा। और ये इतिहास केवल ऐसा नहीं है कि पुरानी बातों पे बस बैठे-बैठे चिंतन करते रहना कि ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, ये हुआ था वाली नित्यता नहीं है, ये हुआ है वाली नित्यता है। इसलिए हम था था में बात नहीं करते हैं, हमारे पास करामलकवत क्या है, एक आंवले को जैसे हम हाथ में पकड़ लेते हैं उस प्रकार से हमारे पास क्या है इस समय, ये उसका चिंतन हो रहा है। आइए अपने वार्ता के हम दर्शन करें। कल हमने देखा कि किस प्रकार से श्री स्वामिनी जी के सन्निधान में ही श्री गोवर्धन धर ने वृषभान जी के घर की मालिन उस भैंसा का, उस पाड़ा का उद्धार आपने किया, उसके ऊपर विराज के आप तोंड के घना में पधारे। तो जब श्री स्वामिनी जी वापस हास्य विनोद और अरोगाने की लीला करके जब पुनश्च बरसाने पधारती हैं तो वहां भाव प्रकाशकार ने बताया कि ये जो स्वामी जी हैं इनको आवागमन में ब्रज में कोई प्रकार का परिश्रम नहीं पड़ता, क्योंकि जब ये पधारती हैं तो हमको जो कांटे, जो गोखरू, जो उबड़ खाबड़ ब्रज की जमीन, ये सब हमको जो देखने को मिलती है आदि भौतिक चर्म चक्षुओं से, या आपके आगमन से ही सुंदर लता पता कुंज निकुंज, बिल्कुल मतलब यूं समझो कि कोमल से कोमल घास का रूप लेके और ये ब्रजभूमि श्री स्वामिनी जी के अनुकूल हो जाती है, ठाकुर जी के विहारानु विहारानुकूल होके और फिर हमको दर्शन देती है। तो ये प्रकार से कहा, लेकिन उसमें आधा भाव प्रकाश कल समयाभाव से रह गया। और श्री गोवर्धन नाथ जी भैंसा ऊपर चढ़ी के तोंड के घना में पधारे, सो ता समय चार वैष्णव संग हते। सो मार्ग में ब्रजवासी लोग बहुत मिलते, सो श्री गोवर्धन नाथ जी को देखे नहीं, जाने जो भैंसा लिए चार जन जात हैं। अर्थात यहाँ भाव प्रकाशकार कह रहे हैं कि जब आप तोंड के घना में पधारे, मतलब पर्वत से लेकर और वहां पे तोंड के घना के भीतरी भाग तक, तो बीच बीच में तो बहुत से ब्रजवासी मिले। क्योंकि एक बात याद रखिए, ब्रजभक्त और ब्रजवासी निष्कारण ही बस अपना समय हो गया है, इसलिए बारंबार परिक्रमा श्री गिरिराज जी के अंदर देते ही रहते हैं, उसमें कोई कारण नहीं होता है। कारण से तो भाई मुंबई, सूरत, वडोदरा, अहमदाबाद, राजकोट और सब अलग अलग जगह के मेट्रोपॉलिटन, कॉस्मोपॉलिटन लोगों से ही स्वार्थी लोग गिरिराज जी की परिक्रमा करने प्रायः प्रायः स्वार्थी लोग जाया करते हैं कि मारू आ काम થઈ जाए, मारू ते काम થઈ जाए। बाकी सर्व कार्य पूर्ण करता ऐसे श्री गिरिराज जी तो आप कोई कारण से परिक्रमा करो कि बिना कोई कारण के परिक्रमा करो, आपको सब फल देते ही हैं। लेकिन आश्चर्य है, पुष्टि फल नहीं लेके केवल आधुनिक और आधिभौतिक फलों की ही वांछा लेके लोग श्री गिरिराज जी के पास जाते हैं। ये भी एक संप्रदाय में बहुत बड़ी विडंबना है। अरे भाई चलो, हम तो इतने में भी प्रसन्न हो जाते हैं कि कोई ना कोई रूप में या इतर देवी देवताओं का आश्रय छोड़ के कम से कम श्री गिरिराज जी की शरण में तो जाते हैं। पर ये तो केवल अकरणात् मंद करणम श्रेय, कुछ नहीं करने से कुछ करना अच्छा, बस ये वैसी कुछ सोच है। बाकी सही सोच तो यही है कि हे श्री गिरिराज जी, आप तो समस्त लीला परिकर के शिरमौर हो, आप हरिदासों में वर्य हो, आप ऐसी कृपा करो कि भगवत लीला की अनुभूति हो, भगवत लीला का सानुभाव हो, ठाकुर जी हम पे कृपा करें और वो कृपा हमको समझ में आवे। तो भगवान के द्वारा हो रही सर्वदा निर्झरित हो रही कृपा हमको अनुभव में आए, इसलिए लोगों को गिरिराज जी के पास जाना चाहिए। गिरिराज जी के पास कारण पुरस्सर नहीं जाना चाहिए, अहेतु की कृपा चाहिए तो निर्हेतुक होके श्री गिरिराज जी यमुना जी की शरण में जाना चाहिए। कभी श्री गिरिराज जी यमुना जी को सिर्फ ये विज्ञप्ति, ये विनती करके देखो कि बस मैं केवल आपको दंडवत करवे आयो, मैं केवल आपको प्रणाम करवे, परिक्रमा करवे, केवल आपको पूजन करवे आयो। आप देखो, आपने स्वप्न में भी जो पदार्थ नहीं सोचे होंगे वो पदार्थ श्री गिरिराज जी यमुना जी आपको सुलभ कर देंगे, क्योंकि भगवान स्वयं सर्वज्ञ हैं। प्रार्थित एवं ततः किम स्यात् साम्याभिप्राय संशयात् सर्वत्र तस्य सर्वमि सर्वसामर्थ्यमेव च, प्रभु तो सर्वसामर्थ्यवान है और सर्वेश्वरश्च सर्वात्मा निजेच्छाता करिष्यति, वो अपनी इच्छा से ही सब करने वाले हैं। प्रार्थना करो कि मत करो, विज्ञप्ति करो कि मत करो, लेकिन विज्ञापन और विज्ञप्ति तो अपन दास धर्मत्वात् करते ही हैं, क्योंकि दासी नाम न प्रभुर्गति, अपनी गति है ही नहीं और कोई, प्रभु ही अपनी गति है, इसलिए दास कहाँ विनती करेगा। इसलिए जाके अपन अपनी सहज दासत्व के साथ अपन जो अपने हृदय में होता है, अपने हृदय के भाव अपन श्री गिरिराज जी यमुना जी सन्मुख रख देते हैं। पर ये मत या, ये मत भूलो, सर्वदा याद रखो, गिरिराज जी यमुना जी और कोई नहीं है। They are the only some type of extension to Shri Thakur ji. वो एक प्रकार से लीला का ही विस्तार है, वो लीला परिकर हैं और स्वयं भगवदात्मक हैं, वो स्वयं भगवद रूप है, भगवदात्मक है, वो ही भगवान है। वो सब जानते हैं कि मैं और आप क्यों वहां पहुंचे हैं, इसलिए हमको सिर्फ ये भावना रख के श्री गिरिराज जी यमुना जी, मैं तो कहूंगा श्रीनाथ जी भी, ये श्रीनाथ जी के सन्निधान में भी जो लोग कुछ न कुछ मांगने जाते हैं, कुछ न कुछ लेने जाते हैं, वो अपनी झोली में बस बहुत कुछ कम लेके आ रहे हैं।
मैं तो यही समझता हूँ, क्योंकि श्रीनाथ जी तो बहुत कुछ देने विराज रहे हैं, हम कुछ मांग के और आपकी अदय दान दक्षता को हम कम कर देते हैं। तो कुछ मांगो मत, आप श्री को सब पता है, अपने बस दास भाव से अपना कर्तव्य पूरा करो, ये ही संप्रदाय की एक परम आवश्यकता है। महाप्रभु जी ने, श्री गुसाई जी ने जो मार्ग प्रशस्त किया है, वो मार्ग में बस यही कहा है, साधन और नहीं या कली में जासो होए निवेरो, भगवत आश्रय के बिना और कोई चीज से निवेरो नहीं होने वालो है। दृढ़ इन चरणन केरो भरोसो। अभी दृढ़ इन चरणन केरो तक तो हम बराबर जाते हैं, भरोसा वाले पार्ट पे हम कहते हैं बोल दो, शायद ठाकुर जी को पता ना हो, मांग लेंगे तो प्रभु को पता चल जाएगा। नहीं नहीं, वो ठीक है, वो कब मांगना चाहिए? जब अपने को पूर्ण रूप से पता हो कि ये प्राप्त होने ही वाला है, तो वो एक प्रकार की यूं कहो ना कृतज्ञतापन के साथ बोलना चाहिए कि प्रभु आपने बहुत कृपा करी जो मेरा ये कार्य आपने सुलभ किया, नहीं तो मेरे जीव के द्वारा तो ये कार्य दुष्कर ही था, दुस्साध्य ही था। कुछ इस प्रकार से वो होना चाहिए तो प्रभु को भी हाँ कि ये मेरी कृपा भी मानता है, ये मेरा सामर्थ्य भी मानता है, तो वास्तव में स्वामी प्रसन्न होगा ना। स्वामी कब प्रसन्न होगा? केवल मांगते रहने से स्वामी प्रसन्न नहीं होगा। आपने जो दिया है कृपा करके, उसको जब जाके उनको विज्ञप्ति करोगे कि ये प्रभु आपने कृपा करके मुझे दिया और जो दिया वो मेरे सामर्थ्य और अधिकार अनुपाती था और मैं उससे बहुत प्रसन्न हूं प्रभु, बस ऐसी विज्ञप्ति से देखो ठाकुर जी की प्रसन्नता चतुर्गुणी हो जाती है। यहाँ ये सब समझा रहे हैं कि बहुत से जन वहां से गिरिराज जी में जो परिक्रमा करते रहते, उनने श्री गोवर्धन नाथ जी को पधारते तो देखा, लेकिन देखा क्या कि एक भैंसे को लेके चार व्यक्ति जा रहे हैं, उनको कोई को भी श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन नहीं हुए। ये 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 सब लोग वही हैं कि जो लोग कुछ न कुछ मांगने गए हैं गिरिराज जी से, ये मांगने नहीं जा रहे होते ना तो सहज इनको भैंसा के ऊपर विराजमान श्री जी भी कृपा करके दर्शन देते ही। ये ऐसी ये ये केवल मेरी मान्यता, ये कोई भावप्रकाश में नहीं लिखा है, लेकिन मैं कह रहा हूँ। सो जो जाने भैंसा लिए चार जन जात हैं, सो कांटा ना हो तो सगरे ब्रजवासी तहां आवे। या प्रकार केवल ब्रजभक्तन को सुख देनार्थ श्री ठाकुर जी लीला रस है। ये श्री ठाकुर जी को लीला रस है। सो लौकिक में डरी के छिपी के पधारनो, सो यह रस है। ईश्वरता को भाव नहीं विचारनो है। ईश्वरता में कहें तो भजनों कहा, डर कहा, जहां माधुर्य रस है, जहां माधुर्य रस में प्रेम है, सो प्रेम सो ईश्वरता में डर नहीं है। या प्रकार रसिक जन नेत्रन सो जो देखत हैं, सो तिनको आनंद उपजत है, सो ज्ञान नेत्रन अलौकिक नेत्रन सो लीला रस को अनुभव होत है। मतलब अगर भगवान की ईश्वरता का ही विचार करोगे तो भाई किसी भी म्लेच्छाओ के कोई भी आओ, उससे श्रीनाथ जी को डर के भागने की ही क्या जरूरत है। लेकिन आप जो डर के पधार रहे हैं वो क्यों? लीला सुख के दानार्थ, अपने भक्तों को अनुभव हो कि देखो हमने श्री श्रीनाथ जी को छिपा दिए उस समय, हम उनको लेके अंतरंग टोन के घना में चले गए, सो श्रीनाथ जी सुरक्षित रहे इत्यादि जो आप लीला का सुख अपने भक्तों को दे रहे हैं, वो सुख बना रहे हैं। और अगर एकदम ईश्वरता ही प्रभु प्रकट कर देंगे तो फिर ये जो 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 सुख वो लोग श्रीजी बाबा के साथ ले रहे हैं, वो श्रीजी बाबा के साथ आता सुख धीरे धीरे कम हो जाएगा कि नहीं, ये तो सामर्थ्यवान है, ये तो स्वयं प्रकाश है, ये सभी कर लेंगे, फिर हम चार जन की और ये भैंसा की भी क्या आवश्यकता है। भगवान तो अपने संकल्प से अंतर ध्यान हो जाए तो इसमें कौन सी आश्चर्य की बात है। म्लेच्छ आवे म्लेच्छ को दिखे ही नहीं, जैसे अब ये मार्ग में चलते ब्रज भक्तों को नहीं दिख रहे हैं, वैसे उस म्लेच्छ को भी आप नहीं दिखते। आपशी को ऐसी लीला करनी होती तो ये भी होता, फिर कब तो श्री स्वामी जी थाल लेके पधारते, कहाँ वहां चौतरा पे विराजते, कहाँ वहां सरोवर के जल का आप सेवन करते, पान करते, कहाँ इनको बाजू में बिठाते और बिठा के अनुभव कराते कि अभी मैं अंतरंग लीला श्री स्वामी जी के साथ कर रहा हूँ, अभी तुम या समय यहाँ मत आओ, तो तुम एक एक आड़ी पेंडो करी के बैठ जाओ, ये सब लीला कैसे करते श्री जी। तो ये लीला जो है ये सुख दानार्थ है, ये यहाँ भाव प्रकाश में समझा रहे हैं। सो जब श्री स्वामी जी बरसाने पधारे तब चारों भगवदीयन को श्री गोवर्धन नाथ जी ने अपने पास बुलाए। भाव प्रकाश। सो ता यह संदेह होए जो ये भगवदीय तो अंतरंग है, सो जब लीला को अनुभव है तो फिर श्री गोवर्धन नाथ जी इनको न्यारे ओट में क्यों विदा किए। सो तहां कहत हैं जो ये भगवदीय यद्यपि सखी रूप सो लीला को दर्शन करत हैं तो श्री स्वामी जी को अपने हस्त सो हास्य विनोद करत अरोगावनो है, सो पास सखी होए तो लज्जा संकोच रहे। सो ताई सो निकुंज में जब दो स्वरूप लीला करत हैं तब सखी सब जालरंध्र वह के लतान की ओट लीला को सुख अवलोकन करत हैं। सो तासों श्री गोवर्धन नाथ जी ने भगवदीयन को नेक ओट में बैठाए थे, सो अब बुलाए। यहाँ पे पूर्ण भाव प्रकाश में केवल इतनी सी बात को समझा रहे हैं, लेकिन उसमें बड़ी विशिष्ट बात समझा रहे हैं कि जब ये अंतरंग सखा हैं, अंतरंग लीला को इनको अनुभव है, क्योंकि पहले ही किया है कुम्भनदास जी तो सब युगल स्वरूप की लीला के ही पद गा रहे हैं, उन्होंने तो बाल लीला, बधाई, पलना ये सब गाए ही नहीं। तो जब इनको युगल स्वरूप की लीला के विहार आदि लीला के अनुभव है तो इनको सबको बाजू में क्यों बिठाए? तो उसका प्रमाण दे रहे हैं कि जब जब श्री स्वामी जी आप हास्य विनोद अरोगावे को क्रम ये सब लीला आप निकुंज में करत हैं, तब जो जितनी भी गोपीजन हैं वो सब भी जालरंध्र, जालरंध्र मतलब वेल, अलग अलग प्रकार की लता पता बेल और वृक्ष बन के ओट में विराजत हैं, और वो वा रूप सुही प्रभु और श्री स्वामी जी की लीला को दर्शन करत हैं। तो वा प्रकार सुई इन चारों सखान को भी वा समय जो अंतरंग हैं, अंतरंग लीला के जानकार हैं, उनको भी बाजू में बिठाए के और फिर आपने ये लीला करी। सो जब चारों वैष्णव आए तब श्री गोवर्धननाथ जी सद्दू पांडे सो कहो जो अब देखो उपद्रव मिट्यो, तब सद्दू पांडे तोंड के घने सो बाहर आए, सो इतने में श्री गोवर्धन सो समाचार आए जो वह म्लेच्छ की फौज आई हती तो पाछी गई। तब सद्दू पांडे ने आए के गोवर्धन नाथ जी से कहो जो वो फौज तो म्लेच्छ की भाज गई। अब देखो ये लीला रस का अनुभव नहीं है क्या? प्रभु को नहीं पता है कि वो म्लेच्छ आया कि नहीं आया कि गया, फिर भी वो सद्दू पांडे ने क्योंकि आके खबर दी थी कि म्लेच्छ आयो है, चढ़ाई करी है, सो ये चार जन श्री गोवर्धन धर को लेके भागे थे। तो इसलिए अब वापस भी श्री गोवर्धन नाथ जी इनके वो भाव के संरक्षणार्थ कह रहे हैं कि जा देख क्या तो कि वो म्लेच्छ को उपद्रव मिट्यो कि नहीं मिट्यो। तब वो जा रहे हो समाचार लेके आए रहे हो। तब सद्दू पांडे ने आए के गोवर्धन नाथ जी सो कहो जो वह फौज तो म्लेच्छ की भाज गई। तब श्री गोवर्धन धर कहे जो अब तुम मोको गिरिराज ऊपर मंदिर में पधराओ। तब श्री गोवर्धन नाथ जी को भैंसा ऊपर बिठाए, पाचे चारों वैष्णवन ने श्रीनाथ जी को गिरिराज जी ऊपर पर्वत में मंदिर में पधराए। तब भैंसा पर्वत से उतरी के देह छोड़ी के फेरी लीला में प्राप्त भयो। पाछे सगरे ब्रजवासी श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन करी के बहुत हर्षित भये और कहन लागे जो धन्य है देवदमन, जो इनके प्रताप सो ऐसो उपद्रव भयो हतो सो एक क्षण में मिटी गयो, सो कछु जान्यो हूं ना पर्यो। तब कुंभनदास ने श्रीनाथ जी के आगे ये पद गाया। अब देखो सब लीला करी श्री गोवर्धन धर ने, म्लेच्छ आयो भी, आके भाज भी गयो, सब हो गयो, और फिर भी आके ब्रजवासी ये नहीं कह रहे हैं कि हमने गोवर्धन नाथ जी को बचा लिए, हमने उनको संरक्षा करी उनकी, वो यही कह रहे हैं कि धन्य हो आप देवदमन कि जो इनके प्रताप सो ऐसो उपद्रव भयो सो क्षण में मिटी गयो। यहाँ पे देखो ये बड़ों से सीखने की बात ये है कि इतनी सी भी सेवा करें तो वो सेवा के फल का श्रेय भी प्रभु को दे देना चाहिए। मतलब यद करोषि यदश्नासि यद जुहोसि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम, वो सब तू मुझे ही अर्पण कर दे भाई, जो भी तेने किया है भाई। त्वदीय वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पये। कायेन वाचा मनसा इंद्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतिर स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायति समर्पयामि। स्वपाद पद्म रजसा सुफलम सर्वथा त्वया निर्विघ्नेनैव कर्तव्यो दासोहम तव केशव। तो ये दास धर्म को कभी भी मनुष्य को भूलना नहीं चाहिए। जो हुआ है सो आपकी कृपा से ही हुआ है, जो हम कर पाए वो भी हम आपकी कृपा से ही कर पाए, हमारे सामर्थ्य में ये वस्तु नहीं थी। ऐसी दीनता है तभी तो श्री गोवर्धन धर पाड़ा पे विराज के भी इनके साथ घूम रहे हैं, मेरे और आपके साथ क्यों नहीं घूम रहे हैं? क्योंकि अपन तो झांपी माथा पे क्या पधरा लेते हैं, अपन यूं आ जाता है, ओ મારા સાથે ઠાકોરજી છે। અરે તો ઠાકોરજી તારા સાથે જ છે ને, બીજું क्या છે ठाकुर जी? इतना अहम क्या करता है, मैं सेवा करता हूं सेवा करता हूं।
सेवा तो कर गए बाप बेटा, वार्ता जी में आवे, सेवा तो कर गए बाप बेटा। एक गोकुलनाथ जी हैं जो सो लकीर पीटत हैं। तो अब तो ये ये मार्ग है अपना। इसलिए छोटा छोटा सेवा का कार्य, सेवा कोई छोटी नहीं है, वो छोटे छोटे कार्य भी सेवा में करके बहुत दैन्य अपने में बनाए रखना चाहिए। आज ये सेवा भी प्रभु ने मोको दी, बस इस प्रकार की भावना हो तो श्री गोवर्धन धर अपने ऊपर कृपा करें। यहाँ पे देखो, ये सारा श्रेय किसको दे रहे हैं? देव दमन को दे रहे हैं और श्री गिरिराज जी को दे रहे हैं। यहाँ पे कुंभनदास जी पद गा रहे हैं, जयति जयति हरिदास वर्य धरने, वारी वृष्टि निवारी घोष आरती टारी, देवपति मान भंग करने, जयति पट पीत दामिनी रुचिर वर मृदुल, अंग सावल जलद वर्णे, कर अधर वेणुधरी गान कल रव शब्द, सहज ब्रज युवती जन चित्त हरणे, जयति वृंदा विपिन भूमि डोलनी अखिल, लोकबंदनी अंबुरुह चरणे, तरणी तनया तीर विहार नंद गोप कुमार, दास कुंभन नमित तुव तुव शरणे। तो जयति जयति हरिदास वर्य धरने, हरिदास वर्य को धरने वाले ऐसे प्रभु आपको बारंबार नमस्कार है। गोवर्धन धर्म वंदे, गोवर्धन करम परम, गोवर्धन चरम नित्यम, गोवर्धन धराधरम। बस वही प्रकार से यहाँ कह रहे हैं, कृष्ण तरणी तनया तीर रासमंडल रचो अधर कर मधुर सुर वेणु बाजे, जुवती जन जूत संग निर्तत अनेक रंग निरखी अभिमान तजी काम लाजे। श्याम तन पीत कौशेय शुभ पद नख चंद्रिका सकल भूति भाजे, ललित अवतंस भ्रू भू धनुष लोचन चपल चितवनी मनोमद मानव साजे, मुखर मंजीर कटि किंकणी कुनीत रव वचन गंभीर मनु मेघ गाजे, दास कुंभन नाथ हरिदास वर्य धरण नखशिक स्वरूप अद्भुत विराजे, वामे करे गिरिम स्त्रीषु मुदमिंद्रे च साध्वसम धारयंतम अहम वंदे चित्रम गोपेशु गोप्रियम। बस ये प्रकार से यहाँ दो पद श्री कुंभनदास जी ने गाए। ठाकुर जी हरिदास वर्य को धरवे वारे ऐसे श्री गोवर्धन धर को जस गायो, और सो ऐसे कीर्तन कुंभनदास ने श्री गोवर्धन नाथ जी को बहुत सुनाए। सो सुनी के श्री गोवर्धन नाथ जी कुंभनदास के ऊपर बहुत प्रसन्न भय। सो कुंभनदास के पद जगत में प्रसिद्ध भय। वार्ता प्रसंग तीन। सो कुंभनदास ने बहुत पद बनाए। सो जहां तहां लोग गावन लागे। देखो सूरदास जी की वार्ता में हमने पढ़ा था कि इनके पद इनके साक्षी में इनके हयाती में ही बहुत लोग गाने लगे। सो कुंभनदास जी के भी पद सब लोग जहां तहां गावन लागे। ता पाछे एक कलावंत ने एक पद कुंभनदास जी को सीखो। कलावंत मतलब कलाकार ने एक कुंभनदास जी का पद सीखा। सो देशाधिपति के आगे गायो। सो सीकरी फतेहपुर में देशाधिपति के डेरा हते, सो तहां यह पद गायो। सो कुंभनदास जी का एक पद उस समय उस समय के यवन म्लेच्छ अधिपति, जो देशाधिपति उस काल में रहे, फतेहपुर सीकरी उनकी राजधानी रही, वहाँ जाके उस कलावंत ने, उस कलाकार ने वो कुम्भनदास जी का जो पद सीखा था, वो देशाधिपति को सुनाया। देखरी आवनी मदन गोपाल की, शक्रवाहन गति निरख लाज, लाजत गजगति, अनुप लटक चाल की, श्याम तन कटी वसन मन हरन सुंदरता उर श्रीमाल की, भो धनुष सजी मनहु मदन सर चितवनी, लोचन बिलास की, रेणु मंदित कुंतल अलक शोभा केसर को तिलक भाल की, दास कुंभन चारु रास मोहे जगत गोवर्धन धर कुंवर रसाल की। मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मिस कर रहा हूँ बोलने में, लेकिन क्योंकि यहाँ मैं एक कवित्व के रूप में ही ये पद को बोल के सुना रहा हूँ, इसलिए मैं प्रत्येक पद का राग मेंशन नहीं करता हूँ। यहाँ प्रत्येक पद पे श्री गोकुलनाथ जी ने, श्री हरिराय जी ने रागों का भी स्पष्टीकरण किया है। कौन सा पद कौन से कीर्तनिया जी ने, अर्थात कीर्तनकार ने कौन से राग में निबद्ध किया, जैसे ये पद धनाश्री में धनाश्री में किया। देखो, मेरी हृदय से बहुत ये भावना रहती है कि ये सब शास्त्र आप सबों के पास सुलभ हैं ही, आपके पास विराजी रहे, इसलिए ऐसी बहुत माइन्यूट डिटेल्स मैं कभी-कभी भूल जाता हूँ। और एक यूँ समझो कि कथा रूप में इन इतिवृत्तों को सुनाने वाले को ये सब चीज याद रखनी चाहिए, तो मैं भूल जाऊँ तो आप मुझे क्षमा करना। ये राग धनाश्री में निबद्ध था। देखो, ये सब बोलना भी बहुत जरूरी है, ये कोई ऐसी एकदम छोटी बात नहीं है। इन पदों को कौन से राग में इनके मूल स्वरूप में गाया गया श्री गोवर्धन धर के आगे, ये भी अगर जानकारी हमारे पास हो तो हम कभी कोई भिन्न राग में भिन्न पद को न गा दें, क्योंकि अपन जैसे कहते हैं ना कि वो प्रकार की बंदिश सुनने की ठाकुर जी को आदत होती है, वो प्रकार की एक पद्धति से ही गायन को ग्रहण करने की, उसका आनंद लेने की श्री ठाकुर जी के भी दिव्य जो प्रभु की कर्णेंद्रिय हैं उनके भी कुछ संस्कार वही ढंग के होते हैं कि मेरे अष्ट सखान ने वो काय में गायो, भाई वाह में उनने गायो। तो ये वो चीज को बताने के लिए प्रत्येक पद के ऊपर राग को भी यहाँ वार्ताकार और भाव प्रकाशकार मेंशन कर रहे हैं कि यहाँ पे ये पद उन्होंने ये राग में गाया। जैसे अद्यावधि हम सब दृढ़ इन चरणन केरो भरोसो बिहाग अथवा बिहागरो में ही गाते हैं, क्योंकि वहाँ लिखा हुआ है कि ये बिहागरो में गायो, तो जो बिहागरो में गायो बिहागरो में ही गाना पड़ेगा। तो ये कुछ एक प्रकार की ये भी एक सांप्रदायिक मेंढ है कि हम कोई भी पद को कोई भी राग में निबद्ध करके नहीं गा सकते, क्योंकि रागों का चयन भी प्रभु के सेवा क्रम के कौन से समय का ये कीर्तन है उसके आधार पे उस पर राग दिया गया है। इसी कारण से मैंने उस दिन कहा था कि हमारा भी कीर्तन प्रकार जो है वो शास्त्रीय ही है। तो ऐसा नहीं कि ये कोई सुगम संगीत या लोकगीत है, ये कोई फोक म्यूजिक भी नहीं है, एफ ओ एल के जिसको बोलते हैं फोक म्यूजिक, वो फोक म्यूजिक भी नहीं है, कोई ग्रामीण म्यूजिक भी नहीं है, कोई लोकगीत भी नहीं है। ये पूर्ण रूप से ध्रुपद धमार शैली में निबद्ध जो कीर्तन भक्ति है हमारी, ये कीर्तन भक्ति भी शास्त्रीय साम वेदोक्त जो गान विद्या है अपने यहाँ की, वो साम वेदोक्त गान विद्या के आधार पे ध्रुपद धमार रूपी दो शैलियों का फ्यूजन करके और श्री गुसाई जी ने एक नवीन पद्धति से अपने संप्रदाय की गान पद्धति का वैलक्षण्य प्रकट किया है। अरे भाई, जैसे अपने यहाँ ये पद्धति है अष्टसखाओं के द्वारा निबद्ध, वैसे दक्षिण भारत में अन्नमाचार्य और त्यागराजन और मुत्तुस्वामी और ये ये पुरंदर दास, कनकदास आदि बहुत से ऐसे भगवदीय हुए हैं वहां पे भी, जिनकी एक अपनी पद्धति है। आज भी महाराष्ट्र में आप जाओगे तो ज्ञानेश्वर जी के, तुकाराम जी के, एकनाथ जी के, रामदास जी के, नामदेव जी के, इन सबों के जो अभंग हैं उनको उन पद्धति में ही गाया जाएगा जिन पद्धति में उन्होंने उस वाक्य रचना के साथ जो बंदिश बिठाई है, जिस ढंग से वो ढंग से। तो ये वार्ता जी में भी आप ध्यान दीजिएगा कि जिस राग में जो पद लिखा होगा ना, अपने यहाँ कीर्तन परंपरा में, कीर्तन की पुस्तकों में वो ही राग के साथ वहां पे भी मेंशन किया गया होगा, क्योंकि सेवा प्रणाली का कीर्तन प्रणाली का साथ में चलती है। कीर्तन प्रणाली का सेवा प्रणाली का जो जिस दिन के पद जिस दिन गाने के हैं वो उसके समय भी फिक्स हैं। बहुत छोटे छोटे फर्क होते हैं, जैसे अगर देव उत्थापन जो है वो वो श्रृंगार ग्वाल में होगा तो बिलावल अथवा सारंग में गवेंगे। अगर देव उत्थापन है वो सांझ का होगा तो वो ही पद जो है वो कान्हरो में गवेंगे। लिखा शायद भले कान्हरो या बिलावल या सारंग ही हो, पर जैसा समय। अब भाई सांझ का देव उत्थापन है तो आप सांझ को थोड़ी उठा के ठाकुर जी को बिलावल और सारंग सुनाओगे। तो कुछ चीजों में तो ये एक विवेक दृष्टि भी होती है कि भाई कौन से समय में है, जो इस समय ठाकुर जी कब वो वस्तु करने वाले हैं। तो कभी कभी राखी सुबह की होती है, कभी राखी सांझ की होती है, कभी पवित्रा सुबह के होते हैं, कभी पवित्रा सांझ के होते हैं। तो जिस समय पे भद्रा टाल के जो क्रम सेवा का रखा जाएगा उस समय के अनुपात से रागों का चयन करके वही प्रकार से उन पदों को गाया जाएगा। और आश्चर्य देखना कि आप वो पद इसी पद्धति में लिखे गए होंगे कि वो कानरों में भी गाने सरल होंगे और वो बिलावल अथवा सारंग में गाने में भी सरल होंगे। अगर श्रृंगार ग्वाल में श्रृंगार में हम लेते हैं उस क्रम को तो फिर वो बिलावल में गवता है। ग्वाल में यदि हम डबरा आरोप के ठाकुर जी को मंडप आदि में पधराते हैं तो फिर वो सारंग में गवता है। तो ये सब जो एक व्यवस्था रखी गई है वो बड़ी सोच विचार के रखी गई है। इसलिए वार्ता जी में भी प्रत्येक पद को बताने के साथ वहां पे बताया कि राग धनाश्री में यह पद गायो तो देखरी आवनी मदन गोपाल की, ये प्रकार से यह कीर्तन सुनी के देशाधिपति को मन वा पद में गड़ी गयो।
सो माथो धुनियो और कहो जो ऐसे ऐसे महापुरुष भूमि पर होए गए, सो जिनको ऐसे दर्शन परमेश्वर के होते, तब वह कलावंत ने देशावती से कही, जो साहेब वे महापुरुष पद करवे वाले यहाँ वही हैं, यहाँ वही हैं। सो तब ये देशाधिपति वह कलावंत के ऊपर बहुत प्रसन्न हुए कि पूछो जे वे महापुरुष कहाँ हैं। इन्होंने वो पद समझ के सुन के समझा देशाधिपति ने कि वो तो पधार गए भूतल पे से जिनने ये पद लिखा था। <clears throat> कलाकार ने बताया कि नहीं नहीं वो तो अभी भी इस भूतल पे हैं और यही हैं, अपने पास ही। तो कही जो वे महापुरुष कहाँ हैं? तब कलावंत ने कही जो श्री गोवर्धन के पास जमुनावतो गांव है, सो तहां वे महापुरुष रहत हैं और कुम्भनदास जी उनको नाम है। तब देशाधिपति कही जो यहाँ उनको ही बुलाओ, जो हम उनसो मिलेंगे। पाछे देशाधिपति ने अपने मनुष्य और सब तरह की असवारी कुंभनदास को लेवे को पठाई, सो जमनावता गांव में भेजी। तब वे मनुष्य असवारी लिवाए जमनावता गांव में आए। ता समय कुम्भनदास जी तो जमनावता में हते नहीं, परासौली चंद्र सरोवर में अपने खेत ऊपर बैठे हते। सो तब उन मनुष्य ने जमनावता में आए के पूछी, पाचे खबर ही पाए के गांव में थे एक मनुष्य को संग लेके वे लोग कुम्भनदास जी के पास आए। तब देशाधिपति के मनुष्य ने आए के कुम्भनदास से कहो जो तुमको देशाधिपति ने बुलायो है। सब कुम्भनदास ने कही जो हम तो गरीब ब्रजवासी हैं, सो काहे को चाकर नहीं, तासो हमारो देशाधिपति सो कहा काम है जो मैं चलूं। तब देशाधिपति मनुष्य ने कही जो बाबा साहेब हम तो कछु समझत नहीं है, हमको तो देशाधिपति को हुक्म है जो तुम कुम्भनदास जी को ले आओ। सो ये घोड़ा पालकी तिहारी असवारी के लिए लाए हैं, सो तिनके ऊपर तुम असवार होए कि चलिए, हम आए हैं जो देशाधिपति ने भेजे हैं, सो हम तुमको ले जाएंगे, और जो हम न ले जाएं तो देशाधिपति को हुक्म टरे, तो देशाधिपति हमको मरवाए डारे, तासो आप चलिए और उनसो मिली के चले आइए। तब कुम्भनदास अपने मन में विचार कियो जो यह आपदा जो आई है तासो अब गए बिना चले नहीं, तासो आपदा होए सो भुगतनो। सो कुम्भनदास को देशाधिपति ने असवारी पठाई हती, सो तिनके संग मनुष्य आए हते, सो उनने कहा जो बाबा घोड़ा तथा पालकी पर चढ़ के बेग चलिए। तब कुम्भनदास ने उन मनुष्यन से कही जो मैं तो कबो असवारी में बैठो नहीं, हम तो कछु बोलो मती, जो हम जोड़ा पहर के पायन चलेंगे। जोड़ा पहर के मतलब चप्पल पहन के, और हम तो पायन चलेंगे, पैर से चल के ही जाएंगे। तब उन मनुष्यन ने बहुत विनती की नहीं, पर कुम्भनदास तो असवारी में बैठे नहीं, सो जोड़ा पहर के पायन चले। सो फतेहपुर सीकरी में देशाधिपति के डेरान के पास गए। तब देशाधिपति को खबर करवाई जो कुम्भनदास महापुरुष आए हैं। तब देशाधिपति ने कुम्भनदास को भीतर बुलवाए। तब भीतर गए, पाछे देशाधिपति ने कही जो बाबा साहेब आगे आओ। तब कुम्भनदास जी तनिया पहरे, फटी मैली पाग, पिछोरा, टूटे जोड़ा सहित देशाधिपति पे आगे जाए बैठे। तब देशाधिपति ने कही जो बाबा साहेब बैठो।
सो तहां जड़ाऊ राउटी हती, तामे मोतिन की झालरी लग रही है और सुगंध की लपट आवत है। परंतु कुम्भनदास जी के मन में महादुख, जो जीवते मानो नरक में बैठे हूं, और विचारे यासो तो मेरे ब्रज के रूख आछे हैं, जहां साक्षात श्री गोवर्धन धर खेलत हैं। या प्रकार कुम्भनदास जी अपने मन में विचार करते हते। इतने में देशाधिपति बोले, जो बाबा साहेब तुमने विष्णु पद बहुत किए हैं, तासो तिहारे मुक्ते में कछु विष्णु पद सुनूंगो, तासो आप कोई विष्णु पद गाओ। तब देशाधिपति के वचन सुन के एक तो कुम्भनदास मन में कुड़ी रहे थे और दूसरे देशाधिपति ने गायवे की कही। तब कुम्भनदास के मन में बहुत बुरी लगी। तब कुम्भनदास अपने मन में विचार कियो, जो गाय बिना छुटकारो होएगो नहीं और म्लेच्छ के आगे तो श्री ठाकुर जी की लीला के पद गाए जाए नहीं, सो तासों मैं कहा गाऊं, जो मेरी बानी के सुनीवे वाले तो श्री गोवर्धन नाथ जी हैं, और या म्लेच्छ ने मोको बुलाई के गोवर्धन नाथ जी सो बिछोय करायो है, तासो याको कछु ऐसो सुनाऊं जो ये बुरो माने तो आछो, और बुरो मानी के मेरो कहा करेगो। तब कुम्भनदास के मन में यह बात आई, जाको मन मोहन अंगीकार करे, एको केस खसे नहीं सिरते जो जग बैर परे। जाको मन मोहन अंगीकार करे, एको केस खसे नहीं सिरते जो जग बैर परे। सो यह विचारी के एक नयो पद करी के कुम्भनदास ने देशाधिपति के आगे गायो, सो पद राग सारंग। भक्तन को कहा सीकरी काम, भक्तन को कहा सीकरी, ये, ये फतेहपुर सीकरी हमारा क्या काम भक्तों का। भक्तन को कहा सीकरी काम, आवत जात पन्हैया टूटी, बिसर गयो हरि नाम। जाको मुख देखे दुख उपजत, ताको करनो पड़्यो प्रणाम। कुम्भनदास लाल गिरधन विनु, यह सब झूठो धाम। सो यह पद कुम्भनदास ने गायो, सो सुनी के देशाधिपति अपने मन में बहुत कुड़ियो। सो पाछे उनने अपने मन में विचारी, जो इनको कछु लेवे को लालच होए तो ये मेरी खुशामद करे, जो इनको तो अपने ईश्वर सो काम है। यह विचारी के अकबर पातशाह ने कुम्भनदास से कहो, जो बाबा साहेब मोको कछु आज्ञा फरमाओ सो मैं करूं। तब कुम्भनदास ने कही, जो आज पाछे मोकू कबू बोलइयो मती। तब देशाधिपति ने कुम्भनदास को विदा किए। सो तब कुम्भनदास वहां ते चले। सो मार्ग में आवत कुम्भनदास के मन में श्री गोवर्धननाथ जी को विरह क्लेश भयो, जो अब मैं श्री गोवर्धननाथ जी को मुख कब देखूंगो। सो ऐसे विचार करत मार्ग में आवत कुम्भनदास ने विरह को एक पद गायो, सो राग धनाश्री। राग धनाश्री में गायो, कबहो देखी हो इन नैनो, सुंदर श्याम मनोहर मूर्ति अंग अंग सुख देननु, वृंदावन विहार दिन दिन प्रति गोप वृंद संग लेनु, हंस हंस हरखी पतौवनी पीवनु, बांटी बांटी पय फैननु, कुम्भनदास केते दिन बीते किए रैन सुख सेननु, अब गिरधर बिनु निसि अरुबासर, मन न परत कछु चैनु। सो ऐसे पद मार्ग में गावत कुम्भनदास श्री गिरिराज जी ऊपर आए, श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन किए, सो दो प्रहर बीते, सो कुम्भनदास को मानो दो जुग बीते। ता पाछे श्री गोवर्धन नाथ जी को सुख मुख श्री मुख देखती सगरो दुख बिसरी गयो। ता समय कुम्भनदास ने एक पद गायो, राग धनाश्री नयन भर देखो नंद कुमार, ता दिन ते सब भूल गई हो, बिसर्यो पति परिवार, बिनु देखे हो बिबस भैरी, अंग अंग सब हारी, ताते सुधी है सांवरी मूरत, लोचन भरी भरी वारी, रूप राशि परिमित नहीं मानो, कैसे मिले कन्हाई, कुम्भन दास प्रभु गोवर्धन धर मिली, बहुरी उर लाई, नयन भर देखो नंद कुमार यह पद गायो, और दूसरो पद धनाश्री में गायो, हिलगन कठिन है या मन की, जाके लिए देखी मेरी सजनी लाज गई सब तन की, धर्म जाऊ और लोग हसो अब, अरु आवो कुल गारी, सो क्यों रहे ताही बिनु देखे जो जाको हितकारी, रस लुब्ध एक निमिष नहीं छांडत, जो अधीन मृग गाने, कुंभनदास यह स्नेह मरम को श्री गोवर्धन धर जाने। तो ऐसे पद कुम्भनदास ने बहुत ही गाए। सो सुनी के गोवर्धन नाथ जी आप कहे, जो कुम्भनदास तू धन्य है, जो मेरे बिना एक छिन तो को फल नहीं, तो को एक क्षण भी कल नहीं, तासो मोकू हूं तो तेरे बिना कछु सुहात नहीं है, तासो मोहू को तो बिना कछु सुहात नहीं है। सो या प्रकार कुम्भनदास जी और श्री गोवर्धन नाथ जी की परस्पर प्रीति हती, सो आप प्रकट किए। वार्ता प्रसंग चार में कहते हैं, और एक समय मान सिंह देश देश में दिग्विजय करी के जीती के आगरे में देशाधिपति के पास आयो। तब देशाधि देशाधिपति सो सीख मांगी के अपने देश को चल्यो। तब राजा मानसिंह अपने मन में विचार्यो, जो बहुत दिन में आयो हूं, सो श्री मथुरा जी में नहाए के अपने देश जाऊं तो आछो है। सो राजा मानसिंह यह विचारी के श्री मथुरा जी में आयो, जहां विश्रांत घाट ऊपर नायो। तब चौबेन ने मिली के कहो, मथुरा जी के चौबेन ने मिल के करो, जो श्री केसर राय जी श्री ठाकुर जी के दर्शन को चलो। सो गर्मी ज्येष्ठ मास के दिना और मथुरिया चौबेन ने राजा को आवत जानी के श्री केसर राय जी को जरी की ओढ़नी, वाघा, पिछवाई, चंदोवा सब जरी के किए, सोने के आभूषण पहराए। सो दर्शन करी के राजा मानसिंह ने अपने मन में कहो, जो इनने मेरे दिखाई हुए के लिए ठाकुर जी को इतनी जरी लपेटी है। पाछे भेंट धरी के चले। पाछे उनने कही जो वृंदावन में श्री ठाकुर जी के मंदिर हैं, सो तहां दर्शन को चलेंगे। पाछे राजा मानसिंह श्री वृंदावन में आयो। सो श्री वृंदावन के संत महंतन ने सुनी के मन में विचारी, जो यहाँ राजा मानसिंह दर्शन को आवेगो, यह जानी के अपने ठाकुर जी के लिए भारी भारी जरी के चीरा, वागा, पटका, सूथन, जरी को ओढ़नी, भारी भारी उड़ाई और सोने के आभूषण पहराए। पाछे राजा मानसिंह आए के दो चार ठिकाने बड़े बड़े मंदिरन में दर्शन करी भेंट किए। गर्मी बहुत लगी हती, सो डेरान पे आयो और कहो जो ये मौको दिखाई के लिए कियो है। ता पाछे राजा राजा मानसिंह वृंदावन सो चलियो, सो तीसरे प्रहर श्री गोवर्धन आयो। तब काहू ने कही, जो श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन को चलोगे? तब राजा मानसिंह कहो, जो श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन तो अवश्य करने हैं। सो तब गोपालपुर में आए के दर्शन को समय पूछो। तब काहू ने कही, जो उत्थापन के दर्शन हो ही चुके हैं और भोग के दर्शन की तैयारी है, भोग भोग के दर्शन खुलेंगे। तब यह सुनी के राजा मानसिंह पर्वत के ऊपर चढ़ियो, सो महागर्मी पड़े। सो उघारे पांव राजा गर्मी में व्याकुल होए ऊपर गयो। सो तब ही भोग के किवाड़ खुले हते। अब गर्मी तो लगेगे, अब गिरिराज जी पे थोड़ी वो कोई चप्पल पहन के के कछु भी पैर के वो पग पदत्राण छोड़ के ही चढ़ियो। सो तब ही भोग के किवाड़ खुले हते। सो श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन करत ही राजा मानसिंह के नेत्र सीरे होए गए, ठंडे होए गए। सो उन दिनन में श्री गोवर्धन नाथ जी की सेवा बड़े वैभव से होत हती। सो उष्णकाल के दिन हते, ताते गुलाब के जल सो छिड़काव भयो होतो और अरगजा की लपट आवत है और सुगंध आवत है और दोहरो पंखा होत है। सुपेद पाग परदनी को सिंगार है, श्रीकंठ में मोतीन की माला है और मोतीन के कर्णफूल और मोतीन के सूक्ष्म आभूषण हैं। सो सुगंध सहित सीरी ब्यारी लागी, सो राजा मानसिंह को रोम रोम शीतल भे गयो। सेवा रीत देख के राजा मानसिंह कहो, जो सेवा तो यहाँ है, जो श्री ठाकुर जी सुख सो विराजे हैं, सो साक्षात श्री कृष्ण प्रकट भय सुने हते श्री भागवत में, सो श्री गोवर्धन नाथ जी यही हैं। तासु आज मेरे बड़े भाग्य हैं जो मैंने ऐसे दर्शन पाए हैं। ता समय गोवर्धन नाथ जी के आगे कुंभनदास जी पद गावत हते, सो जैसे श्री गोवर्धन धर कोटि कंदर्प लावण्य स्वरूप मन हरण और तैसे रसरूप कुंभनदास जी ने भी पद गाए, सो पद राग नट में। अब देखो आप, भोग का समय, राग कौन सा चल रहा है? नट। अब क्या गवेंगे? नट गवेगा, गौरी गवेगा, पूर्वी गवेगा, अब सब यही राग गवेंगे। क्यों? सांझ का समय हो गया, अब सारंग नहीं गवेगा, क्योंकि सारंग तो दोपहर तक ही गवेगा। तो देखो हर वस्तु में ध्यान देने बात है कि अपने अष्ट सखाओं ने सेवा की रीत को देख कर ही ये प्रीत के सब पद किए। सो ये पद में भी रागों का स्पष्टीकरण जो है वो इसी प्रकार से है। सो राग नट में गायो, रूप देखी नैना पलक लगे नहीं, गोवर्धन धर के अंग अंग प्रति निरख नयन मन रहत नहीं।
कहारी कहो कछु कहत न आवे, चित्त चोरियो वे मांग दही। कुम्भनदास प्रभु के मिलवे की सुंदर बात सखियन सो जु कही। दूसरो पद गायो, पूतरी पोरिया इनके भयेरी माई, को रोके या मग आवत खंजन छोरी दये पलक न कपाट दिए री माई। ठाड़े रहत प्रेम के बाड़े निस्बासर सब सुख चितई री माई। कुम्भनदास लाल गिरधरण मन के भाजन फोरी ढंढोरी री माई। सो ऐसे पद कुम्भनदास जी ने गाए। ता पांचे भोग को समय हो चुक्यो, तब टेरा आयो। पाछे राजा मानसिंह दंडवत करी के अपने डेरान में आयो। ता पाछे सेन आरती के समय कुम्भनदास जी ने ये पद गायो, सो राग केदारो। अब सेन आ गयो तो राग केदारो। लाल के वदन पर आरती वारू, चारु चितवनी करो साजनी की युक्ति बाती, अगणित घृत कपूर सो बारो। शंख धुनी भेरी मृदंग झालर झांझ ताल घंटा बाजे बहुत विस्तारों। गाऊं सामल सुजस रसना सुख स्वाद रस परम हरख तन चमर कर डारो। कोटि उद्योत रविकांति अंग अंग छवि सकल भूलोक को तिमिर टारो। दास कुंभन पिय लाल गिरधरन को रूप देखी नयनन भरी भरी निहारो। सो या प्रकार सने के कीर्तन गाए अपनी सेवा से पहुंची कि कुम्भनदास जी अपने घर जमुनावता में आए। सुहा राजा मानसिंह अपने डेरान में जाए के अपने मनुष्य के आगे श्री गोवर्धन नाथ जी की सेवा सिंगार की वार्ता कहन लाग्यो और कहो जो गोवर्धन नाथ जी के आगे विष्णु पद गावत हते सो कौन हते। जो ऐसे पद गाए जो मन में पैठ ही गए हैं, ऐसे पद आज ताई मैंने कभू सुने नहीं। तब एक ब्रजवासी ने जो कहो जो एक गोरवा हैं और कुम्भनदास जी इनको नाम है, जो अपनी खेती में अन्न होए सो ताही सो निर्वाह करते हैं, जो तुमने सुने ही होंगे, जो आगे देशाधिपति ने बुलाए हते, परंतु कुम्भनदास जी कछु लिए नहीं, जो ये महापुरुष हैं। सो तब राजा मान सिंह ने कहो जो आज तो रात्रि भई है, या ते कल सवारे हमहु इनसु मिलेंगे। सो या प्रकार कही के रात्रि को राजा सोई गयो। आज अपन भी ये प्रसंग को यहाँ पे रखेंगे और इसके आगे राजा मानसिंह का मिलाप कैसे कुम्भनदास जी से हुआ, इस प्रसंग को हम कल से प्रारंभ करेंगे। दृढ़ न चरणन केरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो। श्री वल्लभ नख चंद्र छटा बिन, सब युग मांझ अंधेरो भरोसो। दृढ़ न चरणन केरो। साधन और नहीं या कली में, जासो हो निबेरो। सूर कहा कहे द्विविध धरो, बिना मोल को चेरो भरोसो। दृढ़ न चरणन केरो भरोसो। श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री वल्लभाधीश की जय, श्री गुसाई जी परम दयाल की जय। आज के।